सलाम मेरे अजीज़ listeners, welcome back to your own channel Self Belief which is specially made for novel lovers. Today is a complete novel Muthi Bhar Asman by Huma Jahangir. So let's start it. शाम तक कैद रहा करते हैं दिल के अंदर, दर्द हो जाते हैं सारे ही रिहा शाम के बाद। शाम से पहले तलक लाख सुलाए रखें, जाग उठती है मोहब्बत की अना शाम के बाद। तड़ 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 गोलियों की आवाज़ अब बेहद करीब आ चुकी थी। वो तीनों भागते हुए कॉन्वेंट का फ्रंट गेट पार करके अंदर घुस आए। हर तरफ हू का आलम था। लगता है ये स्कूल खाली हो चुका है, क्या ख्याल है वापस ना चला जाए, खतरा काफ़ी बढ़ गया है। एजाज ने हर तरफ सर घुमा कर देखते हुए कहा, यूं करते हैं अलग अलग रास्तों से निकलते हैं ताकि एक नज़र में देख न लिए जाएं। ये फैसला करके वो अलग अलग अतराफ को भाग निकले। ये मुसलमानों का इलाका था। अभी अभी जो कुछ वो बोस्निया के उस पसमानदा गांव में देख कर आ रहे थे वो उनके रोंगटे खड़े करने के लिए काफ़ी था। गांव पर मिलिट्री पुलिस ने रेड की हुई थी। ये बच निकलकर उस तरफ आए तो कॉन्वेंट देखकर उसमें घुस आए। हो सकता है किसी को मदद की ज़रूरत हो। ए मिस, मिस, किसी ने उसका कंधा जोर से हिलाया। वो किसमिसा कर फिर नींद में डूब गई। क्या आप मेरी आवाज़ सुन रही हैं? मिस स्लीपर, होश में आए। वो इंग्लिश बोल रहा था, साथ उसे झंझोड़ रहा था। लड़की ने बमुश्किल आंखें खोली। ओह शुक्र है खुदाया। उसे आंखें खोलता देखकर मास की जान में जान आई। मिस जल्दी उठें, यहाँ खतरा है, वक्त बहुत कम है, हमें यहाँ से निकलना होगा। गोलियों की आवाज़ और करीब आ चुकी थी। मास घबरा गया था। वो लड़की शायद दोबारा सो चुकी थी या बेहोश हो गई थी। आपको मेरा सहारा लेकर चलना होगा। मास ने उसे फिर हिलाकर जगाया। आखिर इसको प्रॉब्लम क्या है, ये उठ क्यों नहीं रही? बेहोश तो नहीं लगती? उसकी हमवार चलती सांसें देखकर मास ने अंदाज़ा लगाया। वो अब परेशान हो चुका था। जितनी देर हो रही थी खतरा बढ़ता ही जा रहा था। मास के झंझोड़ने पर लड़की ने फिर आंखें खोलने की कोशिश की। वो भी क्या करती। सिस्टर्स ने उसको उन दो तीन दिनों में इतनी दर्द की और नींद की दवाइयाँ दे रखी थीं कि उसके लिए एक लम्हे के लिए भी आंखें खोलना दुश्वार हो रहा था और आंखों में तकलीफ़ अभी भी महसूस हो रही थी। क्या आप बीमार हैं? वो उस पर झुका पूछ रहा था। वो अब ज़िच हो चुका था।
I am drugged bracket मैंने दवाई ली हुई है। आवाज़ इतनी हल्की थी कि उसके करीब आकर भी मास को मुश्किल से ही सुनाई दी। सिर्फ लफ्ज़ ड्रग समझ में आया, वो गुस्से से सुलग गया। लड़की ने इंग्लिश में कहा था, तुम ड्रग्स लेती हो? तुमने हीरोइन ली हुई है? मास ने पूछा, मगर वो एक बार फिर गाफिल हो चुकी थी। मास ने तासुफ भरी नज़र उस पर डाली। लड़की बेहद खूबसूरत होगी, मगर उस वक्त तो उसका बुरा हाल था। सब्ज कैंचों सी आंखें जो चंद सेकंड के लिए उसने खोली थी, वो बेहद सुर्ख हो रही थीं। तमाम चेहरा सूजा हुआ था। हल्के ब्राउन बाल रेशम के लच्छों की तरह बिखरे हुए थे। नाजुक अंदाम जिस्म बेतरतीब था। देखने में तो अमेरिकन या ब्रिटिश लगती है, पर अब करूं क्या? मास ने परेशानी से सोचा। वो तीनों तो उस स्कूल के बच्चों और सिस्टर्स को निकालने आए थे। लगता था कि वो लोग ये जगह खाली कर गए थे। एजाज़ और साकिब सारा कॉन्वेंट देख चुके थे। मास भी उन कमरों पर आखिरी नज़र डालकर निकलने ही वाला था कि उसकी कराह ने मास को अपनी जानिब मुतवज्जह किया था। ये कैसे यहाँ अकेली रह गई? मास खान हैरान रह गया। नशे ने इसे बेगाना कर दिया है। इतनी भी अकल नहीं थी कि बाकी लोगों के साथ निकल जाती। मास खान को गुस्सा तो बहुत आया, मगर ये सब इस वक्त सोचने की बातें नहीं थी। किसी भी वक्त सिपाही यहाँ धावा बोल सकते थे। अगरचे स्कूल तो कॉन्वेंट था, मगर था तो मुसलमानों के इलाके में, और वहाँ हर मज़हब के बच्चे पढ़ते थे। माज यार कहाँ हो? एजाज़ की आवाज़ पर माज ने चौंक कर उन्हें उसी कमरे में बुला लिया। वो लड़की को उठा चुका था। ये क्या है? साकिब उसकी बाहों में कपड़ों की गठरी देखकर हैरान रह गया। लड़की है यार, होश में नहीं है, अडिक्ट लगती है, जाने कब से नशा कर रही है। देखो तो कितनी कमज़ोर है, आंखें चेहरा सब सूज रहा है, लगता है ओवरडोज हो गया है। बहरहाल इसे ले जाना पड़ेगा। वो दरवाजे की तरफ बढ़ा। यार ये तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। साकिब कॉन्वेंट के दरवाजे से के दरवाजे बंद करके आया है। सिपाही हर तरफ से घेराव कर चुके हैं, हमारा निकलना ही मुश्किल है, इसको कैसे लेके जाएंगे? एजाज़ ने कपड़ों की गठरी जैसी लड़की की तरफ इशारा किया था। तो क्या जानते बूझते इसे उन भेड़ियों के हवाले कर जाएं? यहाँ छोड़ने का तो यही मतलब है। मास तप गया। देखा नहीं उन्होंने उन फूलों सी लड़कियों को किस तरह मसल डाला। नहीं नहीं, मैं अपने जीते जी किसी और लड़की के साथ ये कुछ नहीं होने दूंगा। तीनों की नज़रों में वो नीम बरहना लाशें फिर आ गईं जिन पर वो अभी अभी चादरें डाल कर आए थे। बाहर से एक बार फिर गोलियों की बौछार की आवाज़ आई तो वो तीनों चौंक गए। उन्होंने उसी पल फैसला कर लिया, मास, तुम उसे लेकर पिछले दरवाजे से निकल जाओ। मैं और साकिब सिपाहियों को कुछ देर रोकने की कोशिश करते हैं, फिर हम भी भाग निकलेंगे। तुम पाकिस्तान एम्बेसी पहुंचो, वहीं मिलेंगे। एजाज पलट गया। नहीं यार, सब इकट्ठे ही चलेंगे। माज उनको कैसे छोड़ देता? माज, ज़्यादा वक्त नहीं है, हम मर्द हैं मगर ये औरत है, हमारा बचाव तो हो जाएगा, लेकिन अगर ये उन सिपाहियों के हाथ लग गई तो? एजाज आगे बोल ही ना सका। माज, सोचने में वक्त ज़ाया मत करो, इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो एम्बेसी में मिलेंगे, फ़ी अमानिल्लाह। दोनों ने उसे गले लगाया और अगले दरवाजे की तरफ भाग गए। माज ने इर्द गिर्द देखा, पास पड़ी चंद चादरों में से एक लड़की पर डाली। इतने में पास पड़ी टेबल पर उसे एक बैग पड़ा नजर आया, शायद उसी लड़की का था जो कोई उसके करीब रख गया था। माज ने वो भी जल्दी से उठाकर कंधे पर लटकाया, लड़की को उठाया और लंबे लंबे डग भरता तेजी से पिछले दरवाजे की तरफ बढ़ गया। लड़की अब भी उसकी बाहों में गाफिल पड़ी थी। एजाज, माज खान और साकिब जिगरी दोस्त और एक ही इदारे के फॉरेन अफेयर के फॉरेन अफेयर के जर्नलिस्ट थे। उनकी ज़िंदगी का मकसद मुसलमान ममालिक पर होने वाली जंगी मज़ालिम की दास्तानें दुनिया वालों के सामने पेश करना था। जाने कब तक मुसलमानों को यहूद नसारा के मज़ालिम बर्दाश्त करने थे और उन जैसे लड़कों ने मज़हब की मोहब्बत में उन मज़ालिम का पर्दाफाश करने की ठानी थी। बोस्निया के हालात से कौन वाकिफ़ ना था। यहाँ वो तीन माह से आए हुए थे। इस तमाम तर अरसे में जो कुछ उन्होंने देखा और जितने जुल्म मुसलमानों पर हुए वो तमाम उनकी रिकॉर्ड बुक और कैमरे की फिल्मों में बंद हो चुके थे। आज उनका आखिरी दिन था। यहाँ से तमाम लोग भाग रहे थे। उस इलाके के हालात बेहद ख़राब हो चुके थे। अपने मुल्क की एम्बेसी ने अपने तमाम लोगों को वापस भेजने का फ़ैसला किया था और मिलिट्री हुकूमत से स्पेशल परवाज़ों की इजाज़त भी ले ली थी। सूरत हाल बहुत नाजुक थी। इस आखिरी फ़्लाइट पर उन तीनों को भी वापस जाना था। उसके बाद सिर्फ हुकूमत के फ़ौजी वहाँ रह जाते। बोस्निया के हालात पर फीचर फिल्म मुकम्मल हो चुकी थी और अब वापसी पर उस लड़की की मुसीबत पड़ गई थी। कॉन्वेंट के बाहर एक जीप नज़र आ गई। जाने एजाज और साकिब कैसे निकलेंगे, मुझे उनके साथ होना चाहिए था। वो उसको कवर करने को दूसरी जानिब चले गए थे। उसने गुस्से में उस लड़की को देखते हुए सोचा। उसका दिमाग अब भी अपने साथियों के पास था और वो जीप नहायत तेज़ रफ्तारी से एम्बेसी की जानिब दौड़ा रहा था।
तमाम रास्ते जगह जगह तबाह शुदा गाड़ियां और सिपाहियों के मुजालिम के नज़ारे थे। मास के रोंगटे खड़े हो रहे थे। उसने एक नज़र पास पड़ी बेहोश लड़की पर डाली और गाड़ी तेज़ कर दी। एम्बेसी के बड़े से आईनी गेट पर अपना शनाख्ती कार्ड दिखाकर उसने गाड़ी अंदर बढ़ा दी। पोर्च में खड़े कामरान साहब तेज़ी से उसकी जानिब बढ़े। वो कब से उन तीनों का इंतज़ार कर रहे थे। कहाँ रह गए थे यार, कितना परेशान हुआ हूँ मैं तुम तीनों की वजह से। मिलिट्री हुकूमत अब किसी को वापस जाने नहीं दे रही, हर किसी से पूछ गछ हो रही है। एक एक शख्स का पूरा चेकअप हो रहा है कि वो क्यों और कैसे आया। बड़ी मुश्किल से तुम तीनों की सीट ली है। किसी को तुम लोगों के प्रोफेशन का अंदाज़ा नहीं। अगर ज़रा भी किसी को तुम लोगों की रिपोर्ट्स की भनक पड़ गई तो मुश्किल हो जाएगी। मैंने तुम लोगों को मिलिट्री पर्सनल शो किया हुआ है, अब जल्दी करो। कामरान साहब एम्बेसी में उनके बॉस थे और वहाँ के मिलिट्री के बहुत करीब करीबी दोस्त थे। अरे ये एजाज़ और साकिब कहाँ हैं? उन दोनों को गायब देखकर कामरान साहब परेशान हो गए। कितनी मुश्किलों से तो उनके वापस जाने का बंदोबस्त किया था। वो सहाफ़ी हैं ये तो उन्होंने किसी को हवा भी न लगने दी थी और अब वो दोनों गायब थे। वो काफ़ी परेशान थे। ये सब उनके कामों से हट कर था। माज अगर उनका इतना लाडला ना होता तो वो शायद कभी ये सब ना कर पाते, या शायद मुसलमानों के लिए उनके दिल में दर्द उनको ये सब करने पर मजबूर कर रहा था। अचानक उनकी नज़र माज के बाजुओं पर पड़ी और ये क्या है? उन्होंने बेहोश लड़की की तरफ इशारा किया। उसके हाथ में क्या था वो अंदाज़ा ही लगा सके बस। लड़की है सर, माज जीप से उतरते हुए बोला। परेशानी उसकी शक्ल से साफ जाहिर थी। वो तो मुझे भी नजर आ रही है, मगर इसको कहाँ से और क्यों उठा लाई हो? क्या कोई लोकल ब्रैकेट मुकामी लड़की है? कामरान साहब उसकी रंगत देखकर बोले। पता नहीं सर, इंग्लिश बोल रही थी। माज अब पास खड़ा परेशानी से बालों में उंगलियां फेर रहा था। इसे क्यों उठा लाए हो? पहले क्या कम मुश्किलें थी, इसका अब क्या करेंगे? यह पाकिस्तानी तो नहीं है? कामरान साहब इस नई अफ्ताद पर फिक्रमंद हो गए थे। जानते थे कि हर शख्स को मशकूक निगाहों से देखा जा रहा था। ये बीमार है क्या? ऐसे क्यों बड़ी हुई है? उन्होंने झुककर लड़की का जायजा लिया। धान पान से लड़की उस वक्त अजीब सी लग रही थी। आंखों और चेहरे की सूजन ने उसकी शक्ल अजीब सी कर दी थी। पता नहीं सर, बीमार है कि नहीं? मास ने कहा तो कामरान साहब को गुस्सा आ गया। किसी बात का कुछ पता भी है क्या? अगर नहीं तो इतलान अर्ज है कि तुम मेरे लिए एक और मुसीबत उठा लाए हो।
इस एम्बेसी में सिर्फ पाकिस्तानी रह सकते हैं। प्लेन पर सिर्फ तुम तीन पाकिस्तानियों की सीटें हैं, तो फिर इस लड़की का क्या करेंगे? कामरान साहब ने पूछा। सर तो फिर मैं क्या करता? ये जवान लड़की है, वो मुसलमान आबादी के स्कूल में थी, मिलिट्री पुलिस इसको अपनी हवस का शिकार करती, ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मेरा ज़मीर मुझे कभी माफ़ ना करता। लड़की तो लड़की होती है, फिर चाहे किसी भी मजहब या मुल्क की हो, उसकी आबरू की हिफाजत करना हमारा फ़र्ज़ है सर। माज ने बेहोश लड़की को बाहों में उठाया और कदम अंदर की जानिब बढ़ा दिए। वो खुद भी झुंझुलाया हुआ था। दूर से आती तकरार की आवाज़ ने उसके ख्वाबीदा जहन को होश की दुनिया की तरफ धकेला। उसने बमुश्किल आंखें खोली। सर, मैं उन दोनों को छोड़कर हरगिज़ नहीं जाऊंगा, माज ज़िद्दी लहजे में कह रहा था। तुम भी कमाल करते हो, अब फैसले का नहीं हरकत करने का वक्त है। तुम लोगों की आखिरी फ्लाइट घंटे बाद है, वो लोग अभी तक नहीं पहुंचे, अब तो आठ घंटे गुजर चुके हैं। तुम चले जाओ, मैं उनका भी पता लगा लूंगा। मैं हूं ना, तुम फिक्र क्यों करते हो? नहीं सर, मैं ये नहीं कर सकूंगा, मुझे मजबूर ना करें। हम इकट्ठे आए थे, इकट्ठे ही वापस जाएंगे। माज किसी तरह नहीं मान रहा था। आह! लड़की के मुंह से कराह निकली तो दोनों चौंक कर उसकी जानिब मुतवज्जा हो गए। इसको तो हम भूल ही गए थे। कामरान साहब अब फिक्रमंदी से उस लड़की को देख रहे थे। लगता है नशा उतर रहा है। फ़र्ज एक तरफ, मगर माज को नशे से सख्त नफरत थी। उसको हिलता देखकर माज ने सोचा, मिस आप कौन हैं, कहाँ से आई हैं? उसको होश में आता देखकर उससे पूछने लगे, तुम्हारा नाम क्या है? माज ने सख्त लहजे में पूछा। उसने लड़की की मदद तो कर दी थी, मगर अब उसे लग रहा था कि जैसे काफ़ी महंगी पड़ी थी ये हमदर्दी। उसके भाइयों जैसे दोस्त उसकी वजह से जाने कहाँ फंस गए थे। माज का दिल कर रहा था तमाम गुस्सा उस पर उतार दे। महविश, लड़की ने नकाहत भरी आवाज में हल्के से जवाब दिया। क्या महविश, यही कहा ना इसने माज? कामरान साहब अब पूरी तरह मुतवज्जा हो चुके थे। क्या आप मुसलमान हैं? बोस्निया की रहने वाली हैं? उन्होंने जल्दी से पूछा। महविश ने उठने की कोशिश की मगर चकरा कर रह गई। कमरे की तेज रोशनी उसकी आंखों को तकलीफ दे रही थी। वो दोबारा लेट गई, आंखें मूंद लीं। मैं मुसलमान हूँ और पाकिस्तानी हूँ, महविश ने साफ उर्दू में कहा तो वो दोनों एक बार फिर हैरत में चुप हो गए थे। अगर वो बहुत आहिस्ता बोल रही थी, अगरचे वो बहुत आहिस्ता बोल रही थी, मगर उर्दू साफ निकल रही थी।
शुबे की कोई गुंजाइश ना थी। माज, तुम इसका कुछ सामान वगैरह भी लाए हो? इतनी फुर्सत नहीं थी सर मुझे कि मैं उसका सामान ढूंढता फिरता। ये पर्स पड़ा था, वो मैं उठा लाया। माज झुंझला कर बोला, अच्छा दिखाओ तो शायद इसमें से कुछ निकल आए। कामरान साहब ने हाथ बढ़ा दिया। ये आपका है? उन्होंने महविश से पूछा तो उसने मुश्किल से उसको देखा। जी, मेरी कुछ नकदी और कुछ ज़रूरी कागजात इसी पर्स में हैं। महविश कोशिश करके बोली। उसका दिमाग हवा के असर से चकरा रहा था, मगर वो ये समझ रही थी कि इसकी वजह से उन लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही थी। क्यों, ये वो जानने से कासिर थी। उन्होंने जल्दी से उसका पर्स उलट दिया। ये लड़की है तो मुसलमान, मगर इसकी नेशनैलिटी ब्रिटिश है। कागजात देखते हुए माज होले से बुड़बुड़ाया। ये तो कह रही थी कि ये पाकिस्तानी है। वो फिर से उस गनूदगी में डूबी लड़की को घूरने लगा। तुमने गलत बयानी से काम लिया। एक तो नशा करती हो, उस पर झूठ भी बोलती हो। मुझे तो पहले ही शक था पाकिस्तानी लड़कियों को कम ही ऐसी आदत होती हैं। माज गज़बनाक होकर बोला। उसने महविश को झंझोड़ डाला था। मैंने नशा नहीं किया हुआ, महविश ने बमुश्किल कहा। वो अपने दिफा में बोल भी ना पा रही थी। खामोश रहो माज, अपना गुस्सा इस पर मत उतारो। कामरान साहब ने उसे सहारा देकर बिठा दिया। ये मामला तो आप ही हल कर सकती हैं। आपने अपने आप को पाकिस्तानी कहा, जबकि आपके तमाम कागजात आपको अंग्रेज साबित करते हैं। ये सब जानना हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ मिलिट्री जमहूरी हुकूमत में जंग छिड़ चुकी है। हमें हर हालत में तमाम पाकिस्तानियों को यहाँ से निकालना है। कामरान साहब ने तफसील से उसे समझाया। मैं यहाँ टीचर की हैसियत से आई थी, मैं नशे की आदी नहीं। आप मेरा यकीन करें, मैंने नशा नहीं किया हुआ। मैं बीमार थी, मेरी आंखों में इन्फेक्शन हो गई थी, जो दवाइयाँ ना होने की वजह से बेहद बढ़ गई। सिस्टर्स की कुछ समझ में ना आया तो उन्होंने मुझे दर्द दूर करने की दवाइयाँ खिलानी शुरू कर दी, जिनमें बहुत नशा होता है। वो हाँफ गई थी इतनी सी बात करके। कुछ देर को वो सांस लेने को रुकी। दिमाग भी साथ नहीं दे रहा था। हर चीज़ गुडबुड थी। कुछ वो मुझे नींद की दवाइयाँ भी दे रही थी ताकि मैं कम से कम वक्त जागती रहूं और दर्द का एहसास कम हो, जब तक कि वो किसी बड़े अस्पताल से मेरे लिए दवाइयाँ नहीं ले आती। उसने दोबारा बात शुरू की। ये सूजन और गनूदगी सब उस बीमारी और नींद आवर गोलियों का नतीजा है। वो अब खामोश हो चुकी थी। ये तो सब ठीक है, मगर तुम हो कौन और इतनी अच्छी उर्दू कैसे बोल लेती हो? मास का दिमाग अभी भी उस अंग्रेज लड़की का मुअम्मा हल नहीं कर पाया था। मेरे अब्बू पाकिस्तानी हैं और अम्मी ब्रिटिश। मैं लंदन से यहाँ आई थी। मेरा पासपोर्ट बरतानिया का है। मैं वहाँ की हुकूमत की तरफ से आई थी। इतना ही शौक है अंग्रेज बनने का तो उनकी ही मदद का इंतजार करती। माज मुंह में बुड़बुड़ाया।
उसकी मदद तो महंगी पड़ रही थी। जाने उसके दोस्त कहाँ दर बदर हो रहे थे। हल्के हल्के धमाकों की आवाज़ें अब भी बाहर से आ रही थी। कुछ काम मजबूरी के तहत भी करने पड़ते हैं, हर काम शौक से नहीं होता। महविश ने उसकी बुड़बुड़ाहट सुन ली थी। वो धीमी सी आवाज़ में बोली। कितनी आज़रदगी थी उसके लहजे में, मगर माज महसूस न कर पाया। माज कुछ कहने ही लगा था कि कामरान साहब बोल उठे, ये बहस फजूल है, फिलहाल तो ये सोचो कि करना क्या है। या तो उनको वापस कॉन्वेंट पहुंचा दें, अब तक मिलिट्री पुलिस वहां से जा चुकी होगी, या फिर ब्रिटिश एम्बेसी भेज दें। इनको यहाँ से निकालना काफ़ी मुश्किल होगा। हुकूमत ने सिर्फ एम्बेसी के लोगों और उनकी फैमिली को जाने की इजाज़त दी है उस जहाज़ में। इनको किस हैसियत से भेजेंगे और जाने ये पाकिस्तान जाना पसंद भी करेंगी कि नहीं। वो माज से सरगोशी में बोले, इन हंगामी हालात में क्या होगा? कामरान साहब इस जिम्मेदारी पर घबरा रहे थे। जवान लड़की की वो कैसे जिम्मेदारी लेते? अगर छोड़ना ही था तो हमने इतनी मुसीबत ही क्यों उठाई? इस तरह तो एजाज़ और साकिब की कुर्बानी रायगा जाती है कामरान साहब। उन्होंने अपनी ज़िंदगी खतरे में डालकर इस लड़की को वहां से निकाला है। अब इसकी मदद करना मेरा फ़र्ज़ है। वो सर्द लहजे में बोला, क्यों ना इसको ब्रिटिश एम्बेसी पहुंचा दिया जाए, वो जाने और उनका काम। अचानक उसको ख्याल आया तो वो बोल उठा, उन लोगों ने तो अरसा हुआ अपने तमाम सिविलियंस, कारकुन और अफसर वापस भेज दिए हैं। उनकी फैमिलीज तो कब की जा चुकी हैं। कामरान साहब ने उसकी तदबीर को रद्द कर दिया। फैमिली? अचानक माज को एक नई तरकीब सूझी। क्यों ना इसको मेरी बीवी की हैसियत से रजिस्टर करके भेज दें हमारे साथ पाकिस्तान। ये सब वक्ती तौर पर होगा। उसकी आंखें चमक उठी। पागल हो गए हो? यहाँ हर शख्स की सख्त जांच पड़ताल हो रही है। अगर नकली कागजात पकड़े गए तो तमाम लोग जासूस होने के इल्ज़ाम में पकड़े जाएंगे। कामरान साहब बिल्कुल भी राजी न थे। तो फिर असली निकाह के बारे में क्या ख्याल है? माज तो जैसे अड़सा गया था। इतने हंगामे में तारीख को कौन देखेगा कि निकाह कब हुआ? वो बोल रहा था और पास पड़ी महविश के होश उड़ गए थे। निकाह यानी कि शादी? शायद उसके कान गलत सुन रहे थे। वो दवाइयों ने उसका जहन शायद बिल्कुल ही माउफ कर दिया था। वो हकला कर रह गई। खासी उर्दू जानती हो, निकाह का कोई और मतलब भी होता है क्या? माज उसे खाने को दौड़ा। लेकिन इसकी क्या ज़रूरत है, मैं यहाँ ही रह जाती हूँ, मुझे वापस स्कूल छोड़ आए, वहाँ कोई ना कोई वापस आ ही जाएगा। तुम उन भेड़ियों को नहीं जानती, उनके घिनौने मजालिम तुमने नहीं देखे, इसीलिए इस तरह कह रही हो, माज बोला। हतमी फैसला करने का ये कदम उठाए बगैर भी तो कुछ हो सकता होगा। इतने दिन से बीमार रहने की वजह से वो हालात की संगीनियों से बेखबर थी।
मिलिट्री पुलिस के मज़ालिम उसकी नज़र से गुजरे ही न थे। जो कुछ माज बता रहा था वो उस सबसे बेखबर थी। सो इतना बड़ा फैसला उसे कबूल करना उसके लिए मुश्किल था। अगरचे उसका जहन धुंधलाया हुआ था, फिर भी निकाह की बात वो अच्छी तरह जानती थी। तुम जाने क्या समझ रही हो, मुझे कोई शौक नहीं है तुमसे ब्याह रचाने का। ज़रा चेहरा आईने में मुलाहिजा कर लो। सूजन से कोई नक्श नज़र नहीं आ रहा जिस पर मैं पहली ही नज़र में मर मिटूं। शायद तुम खूबसूरत हो, मगर अभी तो तुम्हारे चेहरे का बुरा हाल है। ये निकाह तुम्हारे यहाँ से निकलने का वाहिद तरीका है। तुम मेरी फैमिली होगी, बाकी तुम्हारी मर्जी है। परेशानी से बालों में उंगलियां फेरता इंफॉर्मेशन काउंटर की तरफ बढ़ गया। कामरान साहब उसके पीछे लपके। माज, ये सब करना इतना आसान काम नहीं। निकाह तो तुम करने का कह रहे हो जैसे ये कोई मस्जिद हो, एम्बेसी नहीं। इतनी जल्दी ये सब कैसे मुमकिन है? आखिरी फ्लाइट जाने वाली है और तुम सोच रहे हो जो उसके लिए मेरे तमाम असर रसूख के बावजूद कम अज़ कम कुछ दिन लग जाएंगे। अगर मैं अपनी पूरी ताकत भी इस्तेमाल कर लूँ फिर भी निकाह करवाना और उसके लिए वीज़ा वगैरह लगवाने में दो या तीन दिन लग जाएंगे और हालात हमें इस बात की इजाज़त नहीं देते। कामरान साहब तो जानते थे कि यह सब करना इतना मुश्किल था। फिर आप क्या कहते हैं, मेरी समझ में तो और कुछ नहीं आता। आखिर अगर हमारा निकाह हो जाता है तो फिर इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि लड़की की नेशनैलिटी कोई भी हो, वो तो मेरी बीवी की हैसियत से ही जाएगी ना। मास ने पूछा। यार, निकाह के लिए सिर्फ लड़की की ज़रूरत नहीं होती, बहुत से कागजात और निकाह पढ़वाने के लिए भी मौलवी की ज़रूरत होती है। कामरान साहब भी चिढ़ गए थे। दोनों गहरी सोच में डूब चुके थे। एक सूरत है, अचानक कामरान साहब बोले, कुछ दिन में आर्मी का कार्गो प्लान आना है जो पाकिस्तान नहीं प्लेन आना है, जो पाकिस्तानी फ़ौज यहाँ आई हुई है उसका सामान उसमें आता जाता है और उनके जवान भी उसमें सफ़र करते हैं। हमने भी अपने कुछ लोग उसमें भेजने की इजाज़त ले रखी है। अगर निकाह का बंदोबस्त हो गया तो मैं तुम दोनों को उसमें भिजवा सकता हूँ, मगर उसके लिए तुम लोगों को यहाँ छुपाना पड़ेगा। बस दुआ करो कि मिलिट्री पुलिस को हमारी एम्बेसी का ख्याल ना ही आए। कामरान साहब सोचते हुए बोले, और हो सकता है एजाज़ और साकिब भी पहुँच जाएं। लड़की के लिए भी अद्वियात की ज़रूरत होगी। आर्मी के अस्पताल से रुजू करता हूँ। वो दूसरे कमरे की तरफ बढ़ गए। माज खान परेशान सा वापस कमरे में आ गया। mehwish नीम गनूदगी में पड़ी थी। माज पास पड़ी कुर्सी पर बैठ गया।
क्या हक पहुंचता है उन जाबिर कौमों को कि वो मुसलमानों को यूं पामाल करें? वो सोचने लगा। महविश ने बमुश्किल अपने जहन को बेदार करने की कोशिश की। माज उसके पास ही बैठा था। उसे हिलते देखकर उसकी तरफ मुतवज्जा हो गया। कामरान साहब कोशिश कर रहे हैं हमारी मदद करने की। एक दो दिन हमें यहाँ छुप कर रहना पड़ेगा। तुम्हारे लिए दवाइयों का भी इंतज़ाम हो रहा है। अगर तुम मुनासिब समझती हो तो तुम्हें ब्रिटिश एम्बेसी पहुंचाया जा सकता है। तुम ज़्यादा आसानी से वापस जा सकती हो। ब्रैकेट, और हमारी भी आसानी हो जाएगी। माज ने आधा जुमला दिल में सोचा, वो जो मर्जी करें तुम्हारे साथ, आखिर तुम हो तो उनकी जिम्मेदारी। नहीं नहीं, मैं इंग्लैंड वापस नहीं जाऊंगी। वो बुरी तरह घबरा गई। अंग्रेज़ माँ का रहन सहन और हर नए आने वाले मर्द की हवस भरी निगाहें उसको उस दहशत की याद दिला गई जिनसे बचने के लिए वो यहाँ भागकर आई थी। इससे तो बेहतर था कि वो उस अनजाने मगर हमदर्द हमदर्द इंसान की पनाह में आ जाती। बाप ने तो वैसे ही उसे मुर्दा जान लिया था। उसके वजूद से इस तरह लापरवाह था वो। प्लीज़ मुझे अपने साथ ले चलें, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूँगी। मास ने हैरान होकर उस खौफ से पीली पड़ती लड़की को देखा जो अपने घर जाने की बजाय उसके साथ जाने को तरजीह दे रही थी। जाने क्या राज था उसके पीछे भी, लेकिन वो अब उसके बारे में नहीं, अपने दोस्तों के बारे में सोच रहा था। ये दो दिन उसने कैसे गुजारे ये माज ही जानता था। वो आखिरी फ्लाइट थी, वो भी उस दिन जा चुकी थी। कार्गो जहाज की भी कुछ इतला ना थी। माज के साथियों का कुछ पता ना था। माज उनके लिए सख्त परेशान था। अभी वो ये सब सोच ही रहा था कि कामरान साहब उसके पास चले आए। उम्मीद उनके चेहरे से जाहिर थी। कार्गो प्लेन कुछ घंटों बाद पहुंचने वाला है। वो खुशी से बोले, मैंने आर्मी से तुम दोनों की इजाज़त ले ली है। निकाह के कागजात पहुंचने वाले हैं, उस प्लेन में ही आएंगे। दुआ करो हर काम वक्त पर हो जाए। यहाँ की हुकूमत का ख्याल है कि एम्बेसी के सिवाय चंद लोगों के जो यहाँ रहेंगे, बाकी सब जा चुके हैं। इसीलिए तुमको हमने आर्मी में सिविलियन इंजीनियर के तौर पर कागजात बनवा कर भेजने की कोशिश की है। बस दुआ करो कि आर्मी के जहाज़ की वजह से चेकिंग ज़्यादा ना हो। ये सब ज़वाबित के ख़िलाफ़ है। हर काम अब जल्द अज जल्द हो जाना चाहिए। और फिर सूरज ढलते ही चंद गवाहों के सामने वो महविश शराज से महविश मास बना दी गई। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। ये दो दिन उसके चकराते जहन ने सोचने में गुजार दिए थे। जाने किस्मत में आगे क्या लिखा था। वो यूं ही सर झुकाए बैठी रही। अचानक मांस का लम्स अपने हाथों पर महसूस करके उसने सर उठाया। वो उसकी उंगली में अपनी उंगली से एक मोटा सा सोने का छल्ला उतार कर पहना रहा था।
कुछ तो जेवर होना चाहिए ना, ताकि तुम्हारे शादीशुदा होने का पता चल सके। महविश की सवालिया नज़रों के जवाब में वो बोला, ये मेरी मंगनी की अंगूठी थी, मैं पहने रखता था ताकि याद रहे। वो उसे बताकर उसका और अपना बैग उठाकर हवाई जहाज़ की जानिब चल दिया। एजाज़ साकिब का कुछ पता नहीं था। मिलिट्री सिपाही हर तरफ गोलियां बरसाते फिर रहे थे और वो अपनी मंजिल की तरफ गामज़न थे। माज के आखिरी जुमले अब भी उसके दिमाग में गूंज रहे थे। माज मंगनी शुदा था, अब क्या होगा? उस लड़की का क्या होगा? वो क्या सोचेगी इस वक्ती शादी के बारे में? कितना जुल्म हो गया अनजाने में। महविश की सोचों का धारा उस अनदेखी लड़की की तरफ बह निकला। वो माज के पीछे चल पड़ी। जहाज पर चढ़ाने के बाद माज ने उसकी जानिब हाथ बढ़ाया तो महविश ने धीरे से अपना नाजुक हाथ उसके मजबूत मर्दाना हाथ में दे दिया। माज की नज़रें एक बार फिर उसके चेहरे का मुआयना करने लगी। ये तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ है? ये इतना सूजा हुआ क्यों है? उसने सीट बेल्ट बांधते हुए पूछा। उसका दिमाग बार बार अपने साथियों की तरफ जा रहा था। उन सोचों के भंवर से निकलने के लिए जो पहली बात माज के दिमाग में आई वो उसने महविश से पूछ डाली। कोई बीमारी बता रही थी तुम? उसने अपनी पूरी तवज्जो उसकी तरफ मबजूल कर दी। मेरी आंखों में इन्फेक्शन हो गई थी, जो मुनासिब दवाइयाँ ना मिलने की वजह से इतनी बढ़ गई कि सूजन पूरे मुंह पर फैल गई है, मगर इसका मुस्तकिल कोई असर नहीं है। मुनासिब इलाज से मुकम्मल आराम आ जाएगा, वो बता रही थी। मगर माज फिर अपनी सोचों में गुम हो गया था। उसने जवाब शायद सुना ही नहीं था। सवाल करके शायद जवाब में वो इंटरेस्टेड नहीं था। बेध्यानी से बोला, अच्छा अच्छा। महविश को अजीब सा लगा, शायद अपने दोस्तों का सोच रहा था। मेरी वजह से बेचारे जाने किस मुसीबत में फंस गए हैं। आपके दोस्तों का कुछ पता चला? उसने यूं ही पूछ लिया। अगर पता चल जाता तो मैं तुम्हारे साथ बैठा होता क्या? माज उसे बुरी तरह झिड़क के बोला। वो पहले ही उनको छोड़ आने पर अपने आप को मुजरिम महसूस कर रहा था। महविश उसकी आवाज़ से डर गई। ये खौफ तो उसके साथ बचपन से था, कभी माँ के गुस्से की शक्ल में तो कभी हरीस लोगों की नज़रों का खौफ। सॉरी यार, मैं इस वक्त ज़रा परेशान हूँ, उनका कुछ पता नहीं चल सका। तुम यूं करो, थोड़ी देर सो जाओ, सफ़र भी कट जाएगा और तुम्हारी आंखों को भी कुछ देर आराम मिल जाएगा, उसने कहा। वाकई ये ठीक भी था। महविश ने आंखें मूंद कर सर सीट से लगा दिया, जो कुछ देर में माज के शाने पर ढलक गया। माज ने गर्दन घुमाकर उसे देखा। वो गहरी नींद में डूबी उसके बेहद करीब थी। वो पहले तो उसका सर सीधा करने लगा, मगर फिर उसे इतने सुकून से सोते देखकर उसने उसे डिस्टर्ब करना मुनासिब न समझा और अपने ख्यालात की कड़ियां दोबारा जोड़ने लगा।
मिस्टर माज खान? दूर से आती आवाज़ ने महविश के शऊर पर दस्तक दी। वो होले से किसमिसाई और आंखें खोल दी। क्या कोई उसे बुला रहा था? मेरा कंधा सुन हो चुका है, वैसे भी हम लैंड करने वाले हैं। महविश हड़बड़ा कर उठ गई। अपने आप को उसके इतने करीब देखकर वो शर्मिंदा सी हो गई। वो उसे गहरी नज़रों से देख रहा था।
मिसेस माज हसन। दूर से आती आवाज़ ने महविश के शऊर पर दस्तक दी। वो होले से किसमिसाई और आंखें खोल दी। क्या कोई उसे बुला रहा था? मेरा कंधा सुन हो चुका है, वैसे भी हम लैंड करने वाले हैं। महविश हड़बड़ा कर उठ गई। अपने आप को उसके इतने करीब देखकर वो शर्मिंदा सी हो गई। वो उसे गहरी नज़रों से देख रहा था। मिसेस माज खान? महविश ने आहिस्ता से नाम दोहराया। कितना अजीब सा लग रहा था। माज ने जैसे उसकी सोचें पढ़ ली। हो सकता है कि मुझे तुम्हारा नाम भूल गया हो, वैसे भी वक्ती तौर पर यही तुम्हारा नाम है। वो रोब से बोला तो महविश सर हिलाकर रह गई। माज चाहता था कि वो इस नाम की आदी हो जाए ताकि अगर कोई अचानक सवाल करे तो वो घबरा न जाए। अगरचे कागजात सही थे मगर फिर भी तमाम वक्त वो माज के कहने पर अमल करती रही और वो इमिग्रेशन का मरहला बखूबी अंजाम देकर बाहर निकल आए। वो एक लफ्ज़ भी ना बोली थी। तुम इतनी ही खामोश और फर्मा बरदार हो या पोज कर रही हो? माज ने टैक्सी रोक कर उसे बैठने का इशारा किया और जवाब का इंतज़ार किए बगैर खुद बैठ गया। महविश लंबा सांस लेकर बैठ गई। वो सवाल करके जवाब का इंतज़ार नहीं करता था। अपने घर का पता बताओ, तुम्हारे वालिद का घर किधर है? मैं तो लाहौर में रहती थी, ये तो इस्लामाबाद है। वो बेचारगी से बोली। जानती थी कि माज जल्द अज जल्द उससे पीछा छुड़ाना चाहता है। तो फिर वक्ती तौर पर मेरे घर चलो, मेरे पास अभी वक्त नहीं है कि तुम्हें पहुंचाऊं। टैक्सी चल पड़ी थी, साथ ही सोचों का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला भी। माज तो उसकी मौजूदगी शायद भूल ही चुका था। वो एक बार फिर परेशान हो गई। मेरा क्या होगा? जान तो आपने बचा ली मिस्टर माज, मगर मेरी बाकी ज़िंदगी का क्या होगा? ये भी सोचा आपने? निकाह कोई मजाक नहीं होता कि जब चाहा कर लिया, जब चाहा तोड़ दिया। नींद का असर अब पूरी तरह ज़ाइल हो चुका था। महविश सोच सोच कर हलकान हो रही थी। एक मशरकी लड़की के लिए निकाह से मजबूत और कोई बंधन नहीं होता, चाहे वो खुशी से बंधा हो या मजबूरी से। मगर माज को ये कौन समझाता जो सिर्फ उसको बचाने के लिए ये सब कर गुजरा था। महविश का तो वो अब साइबान था, उसके नीचे से निकल कर किधर जाती, मगर जो साइबान माज ने उसे दिया था वो उसके वो उसने हटा भी दिया था कि वक्त वो उसने बता भी दिया था कि वक्ती है। महविश सोचती रही।
किस घर का पता पूछते हैं आप? वो जो मेरा कभी था ही नहीं। अगर बाप का दिया साइबान सर पर होता तो मैं नगर नगर भटक न रही होती। उसकी कहानी कोई नई नहीं थी कि वो सबको सुनाती फिरती। ये तो वो ही घिसी पिटी कहानी थी कि पाकिस्तानी मर्द ने अंग्रेज़ हुस्न से मुतासिर होकर उसे अपना लिया और वापस ले आया। मगर महविश की माँ पाकिस्तान के मशरकी माहौल से कुछ अरसे में ही घबरा गई और नौ दस साल की बेटी छोड़कर एक दिन अपने माहौल में वापस चली गई। दस साल की महविश पहले ही उनके झगड़ों से परेशान रहती थी। बाप भी दूसरी शादी रचाकर अपनी ज़िंदगी में मगन हो गया। माँ के जाने से वो बिल्कुल ही चुप हो गई थी, मगर फिर भी सुतेली माँ को उसका नन्हा सा वजूद बुरी तरह खटकने लगा। वो अपनी सब्ज सब्ज आंखों से सब कुछ देखा करती। बेजरर महविश शहनाज बेगम की छाती पर बोझ थी और आखिर बाप ने कुछ साल बाद उसे भी माँ के पास ही भेज दिया। माँ, क्या मतलब था इस लफ्ज़ का? वो आज तक न जान पाई थी, न जाने कैसी माँ थी वो। कभी कभी महविश सोचा करती, अपनी दुनिया में मसरूफ़ ऐशो इशरत में डूबी हुई। सूजी ने कभी फूल जैसी बच्ची की तरफ देखा तक ना था। आहिस्ता आहिस्ता महविश ने सूजी का घर भी संभाल लिया था तो वो और भी आज़ाद हो गई। महीने के शुरू में उसे थोड़ी सी रकम पकड़ा कर वो बेफिक्र हो जाती। अगर कभी पैसे कम पड़ते और महविश मांग लेती तो एक तूफान खड़ा हो जाता था। उसने घर से निकाल देने की धमकियां सुनते सुनते जवानी के खूबसूरत दौर में कदम रखा। सूजी बुरी तरह नशे में रहती थी। घर में अजीबो गरीब से अंग्रेज़ों ने आना जाना शुरू कर दिया था। महविश बुरी तरह घबराने लगी थी। बेबाक नज़रें अब उसका पीछा करने लगी थी। उन दिनों मैनचेस्टर में बोस्निया के बच्चे गोद लेने के लिए आए हुए थे, छोटे छोटे यतीम बच्चे। महविश को वो अपने जैसे लगते, मुसलमान बच्चे अंग्रेज़ों की पनाह में। जिन लोगों ने माँ बाप छीने वही पनाह देने को तैयार। वो भी तो माँ बाप के होते हुए यतीम थी। उसका बहुत दिल चाहा कि उनमें से एक बच्चा वो भी गोद ले ले, मगर ब्रिटिश हुकूमत ने उसके बाप के पाकिस्तानी होने की वजह से इजाज़त ही न दी। वैसे भी वो गैर शादीशुदा थी। उस वाक़े के बाद उसने एम्बेसी से ताल्लुक़ रखा और फिर बोस्निया में कॉन्वेंट की तरफ से जो टीचर्स पढ़ाने जा रही थीं उसने उनमें अपना नाम भी दे दिया। ब्रिटिश नेशनल होने की वजह से उसे ये मुलाज़मत मिल गई। दोनों माँ बाप के लिए तो वो ना ज़िंदा लोगों में थी न मुर्दों में। सो वो किसी को बगैर बताए बोस्निया चली आई और फिर वहाँ हालात बिगड़ते चले गए।
आंखों की बीमारी ने उसे बेसुध सा कर दिया था और अपनी बीमारी में वो जान ही ना पाई कि वो किस मुश्किल में फंस चुकी थी। वो तो शुक्र हुआ कि सिस्टर जाते वक्त उसके कागजात का पर्स उसके पास रख गई, वरना क्या हशर होता। और अब अब कौन सा बच गई हूँ? कब ख़त्म होगी मेरी आजमाइश? कब तक तू मेरे सब्र को आजमाएगा मेरे मौला? मैंने तो कभी तेरी ज़ात का दामन हाथ से छूटने नहीं दिया। तू कब मुझ पर नज़र करम करेगा? अब तो मुझे किसी किनारे लगा दे। वो आंखें मूंदे सोचे जा रही थी। एक सर्द आह उसके होंठों से खारिज हुई तो माज ने चौंक कर उसकी जानिब देखा, मगर कुछ समझ न पाया। उसकी आंखें मोटे काले चश्मे के पीछे छुप चुकी थीं, जो माज ने ही उसे एयरपोर्ट पर लेकर दिया था ताकि आंखों को तेज़ रोशनी से तकलीफ़ न हो। बेचारी दुखों की मारी लगती है, जाने उसकी भी क्या कहानी है जो वो यूं पराए देश में बैठी थी। ज़रा एजाज़ और साकिब का पता चल जाए तो इसके लिए भी कुछ करूँगा। वो उसकी बीवी है, ये तो उसके दिमाग से निकल ही गया था। उस वक्त तो उसे सिर्फ अपने दोस्तों की फ़िक्र खाए जा रही थी। या अल्लाह, मेरे दोस्तों का निगहबान रहना। बोस्निया की मिलिट्री पुलिस के हत्थे चढ़ना मौत के मुतरादिफ था। माज सोच कर ही कांप उठा। ये सब मेरी या फिर उस लड़की की वजह से हुआ है। सोचों का धारा एक बार फिर महविश की तरफ मुड़ गया। उसने एक गुस्से भरी नज़र महविश पर डाली, जो उसका गुस्सा देखकर सीट में दुबक चुकी थी। इस बेचारी का भी क्या कसूर है, मैं खामखा अपनी टेंशन उस पर उतार देता हूँ। सच है कि पानी हमेशा नशीब की तरफ बहता है, नशेब की तरफ बहता है और गुस्सा कमज़ोरों पर ही उतरता है। उसने एक तसल्ली भरी मुस्कुराहट से उसे देखा और होले से उसका हाथ थाम कर उसे हौसला दिया। या अल्लाह, ये क्या शय है? पल में शोला, पल में शबनम। महविश उसके पल पल बदलते रवैयों पर हैरान रह गई। हैरान तो वो खुद भी अपनी हरकतों पर हो रहा था। छोटे से खूबसूरत बंगले के पोर्च में गाड़ी रुकी तो एक मुलाजिम भागा आया। माज साहब आप? इत्तला की होती तो एयरपोर्ट आ जाते। उसने जल्दी से टैक्सी वाले को फारिग किया। दीनू, साथ में मेहमान भी आए हैं। माज बेहद थक चुका था। वो उसे अम्मी के हवाले करके सोना चाहता था। फिर कल एम्बेसी जाकर बहुत से काम करने थे। वो तो जी छोटी बीबी के घर गई हैं, आप थे नहीं और आप तो जानते हैं छोटी बीबी के यहाँ विलादत होने वाली है। दीनू इत्तला फराहम करता सामान अंदर ले गया। ओह, ये तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। खैर तुम चलकर अपना कमरा देख लो, मैं उनसे फ़ोन पर बात करता हूँ। महविश दीनू के पीछे चल दी। खूबसूरत कमरे में अजीब सा सुकून था। वो डबल बेड पर ढेर हो गई। बीमारी, लंबे सफ़र और जहनी परेशानी ने उसे निचोड़ कर रख दिया था।
दर से दरवाज़ा खुला और वो अंदर था। महविश हड़बड़ा कर उठ बैठी, दुपट्टा जाने किधर था। किसी के कमरे में दाखिल होने से पहले दस्तक देना मैनर्स में शुमार होता है। जाने थकन थी या वो तंग आ चुकी थी जो इस तरह चिढ़ कर बोली। एक लम्हे को मास ठिठक गया, फिर बेड के पास पड़े सोफे पर बैठ गया। किसी के कमरे में ना, ये तो मेरी बीवी का कमरा है, यहाँ दस्तक की मुझे ज़रूरत नहीं। चंद दिनों की बीवी पर आपका कोई हक नहीं, ये बात हमेशा याद रखिएगा, वो तंज से बोली। एक दिन की भी हो, बीवी बीवी ही होती है। मुझे मेरा हक इस्तेमाल करने का चैलेंज मत दो। मैं कभी किसी चैलेंज से पीछे नहीं हटता। माज उठकर उस पर झुक आया। उसके सांसों की तपिश महविश को अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। करीब, बेहद करीब। बुरी तरह डर गई। बेसाख्ता पीछे को हट गई। आंखें खौफ से फट चुकी थीं, रंग हल्दी की तरह जर्द पड़ गया था। आवाज़ जैसे हलक में बंद हो गई थी। ये सब क्या हो रहा था? क्यों, क्या हुआ? बस इतना ही नाश्ता अपनी बहादुरी पर? माज हंस कर पीछे हट गया। वो तो उसे सता रहा था, मकसद डराना हरगिज़ न था। बड़ी बुज़दिल हो, वो अब होले होले रो रही थी। आप मर्द हैं, कुछ भी कर सकते हैं, मैं कमज़ोर औरत आपका क्या मुकाबला कर सकती हूँ? वो होले होले सिसकती रही। औरत कभी कमज़ोर नहीं होती। ये तुम जैसी लड़कियां हैं जो औरत ज़ात को कमज़ोर साबित करने में लगी हैं। बहरहाल, मैं ये कहने आया था कि आशी मेरी छोटी बहन के घर पहली विलादत है। अम्मी कुछ दिन नहीं आ सकेंगी। मैं अभी एजाज़ और साकिब की तलाश में मसरूफ़ हो जाऊंगा, सो तुम्हें कुछ दिन इस घर में गुजारने होंगे। रही बात निकाह की तो तुम मेरी बीवी ज़रूर हो, लेकिन मैं जानता हूँ ये मजबूरी का रिश्ता है। तुम्हारे लिए मेरे दिल में वही इज्जत और एहतराम है जो किसी भी औरत के लिए होता है। मुझसे डरना छोड़ दो। मैंने कभी पराई चीज़ को हाथ नहीं लगाया, और तुम कोई चीज़ नहीं, लड़की हो, एक औरत हो। और मेरी माँ ने मुझे हमेशा औरत की इज्जत करना सिखाया है। अलबत्ता कभी कभी के मजाक को नज़रअंदाज कर देना। मैं ज़रा फारिग हो जाऊं और अम्मी आ जाएं तो मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ आऊँगा, ये मेरा तुमसे वादा है। वो उसे तसल्ली देकर जा चुका था। मेरा घर कहाँ है? मेरा घर क्या ये नहीं है जो मेरे शौहर का है? शायद मैं उन बदनसीब लोगों में से हूँ जिनको कभी कोई सुकून का गोशा मयस्सर नहीं आता। उसने सर घुमाकर हसरत से अपने कमरे को देखा। ये छोटी सी जन्नत भी उसे चंद दिन उधार ही मिली थी। हर ख्वाहिश का पूरा होना कब मुमकिन है? मैं इन दिनों को ही ज़िंदगी का सरमाया समझ लूँगी। वो वॉशरूम में घुस गई।
माज उसे लाकर शायद भूल ही चुका था। एजाज़ और साकिब के बारे में मालूमात करने वो कभी एम्बेसी चला जाता तो कभी घर की स्टडी में घुसा, बाहर के ममालिक फ़ोन करता रहता या कंप्यूटर पर बैठा साथ साथ वो अपने आर्टिकल भी निकाल रहा था। उसकी रिपोर्ट्स आए दिन अखबारात की जीनत बनती रहती। मगरबी ममालिक के मुजालिम वो खोल खोल कर बयान कर रहा था। किसी के लिए उसके पास वक्त ना था। कुछ दिन तो महविश अकेले इतने बड़े घर में बुलाई बुलाई सी फिरती रही। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने घर के छोटे मोटे काम अपने ज़िम्मे ले लिए। माज के छोटे छोटे काम करके उसे बेहद खुशी महसूस होती। अगर माज लाउंज में काम कर रहा होता तो वो हमेशा उसे ही चाय या अपनी किसी भी ज़रूरत के लिए पुकारता। वो जो अपने सारे काम खुद करने का आदी था, अब आहिस्ता आहिस्ता बेखबरी में महविश की मौजूदगी का आदी हो चला था। शायद निकाह रिश्ता ही ऐसा है, एक पल में कोई गैर बिल्कुल अपना हो जाता है। ना चाहते हुए भी वो भी गैर महसूस तरीके से उसके करीब आती चली गई। आज भी माज अपने कागजात लेकर टीवी लाउंज में आ बैठा था। तुम मेरे अपने हो माज खान, मगर कितने पराए, मुझे अकेला मत छोड़ना। मेरे सर पर अपने नाम की छत रहने देना। मैं और कुछ नहीं मांगती तुमसे। तुम क्या जानो कि इन चंद दिनों और दो बोलों से तुम मेरे लिए क्या से क्या बन गए हो। वो माज को देखे चली गई, जो मुसलसल परेशानी में अपने बालों में उंगलियां फेर रहा था। सारे बाल बिखर कर उसके माथे पर आ रहे थे। ये छोटी छोटी माज की आदात महविश को बेहद भली लगती थी। वो सब कुछ भुलाकर उन खूबसूरत लम्हों के हुस्न में खो जाना चाहती थी। क्या कब की है ये खबर? माज के अचानक ऊंचा बोलने पर महविश भी अपनी सोचों के भंवर से निकल आई। जाने कब फ़ोन बजा था। माज फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था, वो तवज्जो से सुनने लगी। तुम भी कमाल करते हो यार, मुझे अब बता रहे हो? मैं अभी ऑफिस पहुंच रहा हूँ। माज फ़ोन रख कर पास खड़ी महविश की तरफ पलटा। कोई खुशखबरी है क्या? उसकी आंखों में सितारों सी चमक देखकर महविश ने पूछा। माज खुशी से पागल हो रहा था। उसने महविश को पकड़कर जोर से घुमा डाला। अरे मैं गिर जाऊंगी। वो चकरा गई। मैंने थाम जो रखा है तुम्हें, कैसे गिरोगी? माज चहका। ओह महविश, मैं कितना खुश हूँ आज। साकिब और एजाज़ कराची एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं। उन्होंने मुझे भी कॉल की मगर मेरा फ़ोन बिजी था। खुदा का लाख लाख शुक्र है। महविश तुम नहीं जानती, वो मुझे भाइयों से बढ़कर अजीज़ हैं। अगर उनको कुछ हो जाता तो मैं अपने आप को कभी माफ़ ना कर पाता। वो महविश को थामे जज्ब के आलम में बोलता चला गया, ये जाने बिना कि उन लम्हों में महविश ने तमाम जहान की खुशियाँ पा ली थीं। माज उसे हर सर्दो गर्म से बचाए उसके पास खड़ा था। ज़िंदगी शायद उस लम्हे से शुरू होकर यहीं ख़त्म हो जाने का नाम थी। माज के लिए उसके दिल में तमाम प्यार सिमट कर उसकी आंखों में आन ठहरा था। हया से बोझल होती आंखें लरसती पलकों से ढक चुकी थीं। चेहरा सुर्ख पड़ चुका था। उसकी सुर्ख पड़ती रंगत मास को होश में ले आई। उसने यकदम महविश को छोड़ दिया। सुर्ख मिर्च लग रही हो मिसेज माज खान? माज उसे दिलचस्पी से देखते हुए बोला। उसका मासूम हुस्न माज के दिल में हलचल मचा गया था। वो खुशी से मुस्कुरा दिया। महविश से नज़रें उठाना मुश्किल हो गया। कुछ मज़ेदार सा खाना बनाना रात के लिए। आज हम सेलिब्रेट करेंगे। तुम भी अच्छी सी तैयार होना। मैं बस यूं ऑफिस गया और यूं आया। माज जा चुका था। महविश खुशी से झूम उठी। खाना तो पक जाएगा, मगर तैयार कैसे हूँ? मेरे पास तो दो ही जोड़े हैं, एक अपना और एक मास की बहन का उधार लिया हुआ जोड़ा। पहले खाना देख लूँ फिर सोचूंगी। वो गुनगुनाती हुई उठी ही थी कि कॉल बेल ने उसके कदम रोक दिए। वो बाहर की तरफ बढ़ गई। तुम महविश हो ना? ग्रेसफुल सी खातून को महविश एक लम्हे में पहचान गई थी। वो मास की अम्मी थी। महविश का दिल डूब गया। क्या इतनी थी उसकी खुशी की ज़िंदगी? मास की अम्मी के आने पर तो उसे लौट जाना था इस दुनिया से, अपने दुखों भरी दुनिया में। कितनी जल्द छिनने लगी थी उसकी उधार की दुनिया। बेटा, खातून उसे सवालिया अंदाज में देख रही थी। ओह सलाम आंटी जी। वो चौंक कर दरवाजे से हट गई। जीती रहो, बड़ी चांद सी गुड़िया हो तुम तो, सोहनी सी, नाजुक सी और दिल मोह लेने वाली लड़की। उन्हें बहुत प्यारी लगी थी। माशाल्लाह बड़ी प्यारी है मेरी बहू, उन्होंने दिल में सोचा। महविश होले से मुस्कुरा दी, दिल में शुक्र अदा किया कि वो खफा ना थी। कुछ काम कर रही थी क्या? उसका हुलिया देखकर अम्मी ने पूछा। वो आंटी जी, माज खान, मेरा मतलब है कि माज साहब खाने का कह कर गए थे, बस वही करने लगी थी। महविश गड़बड़ा गई। जाने वो क्या सोचती होंगी कि मेहमान लड़की पराए घर पर कब्जा किए बैठी है। महविश परेशान सी हो गई। वो नहीं जानती थी कि माज ने अपनी वालदा को क्या बताया है। मुझे सब अम्मी कहते हैं, तुम भी यही कहोगी। और हाँ, माज खान का हुक्म दीनू पूरा करेगा। तुम जल्दी से प्यारे से कपड़े पहन कर आओ और मुझसे बातें करो। मुझे लग रहा है कि जो कुछ उस नालायक ने मुझे बताया है बेहद अधूरा है। तुम मुझे अपने बारे में सब कुछ बताओ। आज ही तुमसे बातें कर लूँ, कल को आशी अपने मुन्ने से बेटे के साथ आएगी तो तुम पर भी कब्जा कर लेगी, फिर हम कहाँ बात कर पाएंगे। वो प्यार से उसे गले लगाते हुए बोली तो महविश की आंखें भर आईं। क्या माएँ ऐसी भी होती हैं? आंसू छलक गए तो उसने रुख मोड़ लिया। जाओ कपड़े बदल कर आओ। उनके हुक्म पर वो सर झुकाकर कमरे में आ गई। कब मेरे नसीब में है आपका प्यार। अगर आप मेरी हैसियत जान लें कि आपके बेटे ने मुझसे निकाह कर लिया है तो जाने मेरे साथ क्या सलूक हो। ये खुशी तो एक सराब है। अब मुझे वापस अपनी दोज़ख में जाना होगा। माज मुझे आज़ाद कर देंगे, ये ही उनका मुझसे वादा था। काश वो ये वादा कभी पूरा न करें। दिल ने शिद्दत से दुआ की। चंद कतरे मज़ीद बहकर आंखों से गालों पर लुढ़क आए। इतनी तकलीफ दे आज़ादी से उसे ये मोहब्बत भरी कैद हज़ार दफ़ा मंजूर थी, मगर उसके बस में क्या था। तुमने अभी तक लिबास ही तब्दील नहीं किया और मैं तुम्हारे इंतज़ार में बैठी हूँ? अम्मी ने कमरे में दाखिल होते ही पूछा। जी वो असल में अम्मी मेरे पास और कपड़े नहीं हैं, सब वहीं रह गए थे। वो शर्मिंदगी से बोली। बड़ा बेवकूफ़ लड़का है ये माज भी, अभी तक कुछ भी नहीं दिलाया, अभी चलो मेरे साथ बाजार। वो उठ गई। अभी? मगर आप थकी होंगी, फिर चले जाएंगे। महविश रोकती ही रह गई, मगर उसकी एक न चली। जाने वो क्या क्या लेती रही, महविश की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। घर आकर उन्होंने महविश को खूबसूरत नाजुक से काम का सब्ज जोड़ा निकाल कर दिया पहनने के लिए। खुद आराम करने चल दी। आप क्या जाने, शायद इस घर में ये मेरी आखिरी रात हो। महविश सब्ज जोड़े को देखते हुए सोचने लगी, कितने मान से वो उसे हुक्म सुना गई थी। वो कितने दिन से इस घर में थी, मगर यूं कमरे से बाहर निकलते उसने कभी झिझक महसूस न की थी, मगर आज उसे बेहद शर्म आ रही थी। इतना बनाव सिंगार तो उसने ज़िंदगी में कभी नहीं किया था। लिबास का सब्ज रंग उसकी आंखों को और नुमाया कर रहा था। दमकती सफ़ेद रंगत उसके हुस्न को दोबाला किए हुए थी। वो धीरे धीरे कदम उठाती लाउंज में दाखिल हो गई। आहट पर माज ने नज़र उठाकर उसके जानिब देखा तो नज़र हटाना भूल गया। माशाअल्लाह हूर लग रही है। क्यों माज? अम्मी ने माज को भी अपनी राय में शामिल किया। आपने अपनी हूर की सूजी हुई शक्ल नहीं देखी ना? माज ने बमुश्किल उसके हुस्न से नज़रें हटाकर मजाक किया। महविश शर्मिंदा सी हो गई। उसे भी अपनी और माज की पहली मुलाकात याद आ गई थी। अच्छा बस अब फजूल मत बोलो, जाने क्या क्या बोलते रहते हो। अम्मी ने महविश को अपने पास बिठा लिया। खाना बड़े अच्छे माहौल में खाया गया। कुछ लम्हों को ही सही महविश भी हल्की फुल्की सी हो गई थी। अपने जाने का सुहानी रूह ख्याल कुछ देर को भूल गया था। माज उस वक्त साकिब और एजाज़ के कारनामों की दास्तान सबको सुना रहा था। महविश उनके बच आने पर खुदा का लाख लाख शुक्र अदा कर रही थी, वरना वो खुद को मुजरिम गर्दानती रही थी इतने दिन। तुम ज़रा मेरे साथ स्टडी में आओ, कुछ ज़रूरी बातें करनी है। अम्मी खबरें देखने उठी तो माज उसे कहकर कमरे से निकल गया। महविश की तमाम खुशी खाक हो गई। जिस घड़ी का इंतज़ार था वो आखिर आ ही गई थी। आखिर कब तक मांगे की ज़िंदगी जीती रहती वो। वो मरे मरे कदमों से उसके पीछे चल दी। मुझे कब जाना होगा? महविश ने कमरे में दाखिल होते ही पूछा। वो मज़ीद कश्मकश की ज़िंदगी नहीं गुजार सकती थी। बात साफ हो जाती तो बेहतर था। क्या तुम जाना चाहती हो? माज ने मुड़कर उसे गहरी नज़रों से देखा। कैसे रह सकती हूँ यहाँ, किस हैसियत से? महविश कोने में पड़े सोफे पर बैठ गई।
पास होकर भी कितनी दूर थी उस शख्स से वो, जिसकी मोहब्बत में पूर पूर डूब चुकी थी। वो तो शायद उससे आशना भी न था। मास के बगैर ज़िंदा रहना कितना मुश्किल है, ये तो वो अब जान पाई थी, जब जाने की घड़ी करीब आ गई थी। जिस हैसियत से रह रही हो, इसमें क्या बुराई है? वो उसे सोचती नज़रों से देख रहा था, मगर इस तरह की ज़िंदगी महविश को कबूल न थी। उसने अपना चेहरा जज्बात से आरी कर लिया। अपनी हैसियत ना उसने पहले मनवाई थी, ना ही अब वो ज़बरदस्ती का सौदा करने को तैयार थी। कब तक मेहमान बनकर रह सकती थी वो? और माज मंगनी शुदा था। मुझे यह हैसियत मंजूर नहीं, उसने दो टोक अंदाज में कहा। आखिर कब तक वो उन लोगों के घर मेहमान की हैसियत से रह सकती थी? अगर अम्मी को हादसाती तौर पर उनके निकाह का पता चल गया तो क्या होगा? महविश सोच कर ही कांप गई। उसकी झुरझुरी माज ने भी नोट कर ली थी। एक साया सा उसके चेहरे पर लरस गया। वो उठकर जाने लगी। मिसिज माज खान, इसमें क्या बुराई है? क्या तुम किसी और को चाहती हो? माज के सवाल ने उसके कदम रोक दिए। मैं समझी नहीं। वो पूरी की पूरी माज की तरफ मुड़ गई। उसका दिल उछल कर उसके हलक में आ गया था। तुम गैर महसूस तरीके से मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी हो। तुम्हारी सब्ज़ आंखों के समुंदर की गहराइयाँ नापने की आदत सी पड़ गई है। अगर तुम मिसिज माज खान की हैसियत से नहीं रुकोगी तो फिर मैं किस हैसियत से रुकूंगा? माज तो जैसे हार सा गया था। महविश को अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। क्या सपने यूं भी सच हो सकते हैं? मगर आपकी मंगेतर? यकदम उसे ख्याल आया तो दिल अजीब सा हो गया। कौन सी मंगेतर? अब माज के हैरान होने की बारी थी। महविश की नज़रें अपनी उंगली में पड़े छल्ले पर जा ठहरी। माज ने उसकी नज़रों के ताकुब में देखा। ओह, ये इस छल्ले से तुमने ये कैसे अखज़ कर लिया कि मेरी मंगनी हो गई है? आपने पहनाते वक्त कहा था कि ये मेरी मंगनी का छल्ला है, महविश ने याद दिलाया। ओ बेवकूफ़ लड़की, ये वो छल्ला है जो मेरी मंगेतर ने मेरे काम की नौयत से घबरा कर मेरे मुंह पर दे मारा था। मैंने कहा नहीं था कि ये मेरी उंगली में पड़ा रहता है ताकि मुझे हर वक्त उस टूटी मंगनी की याद दिलाता रहे। मैं क्या लड़कियों वाली अंगूठी पहनता, और मैं उन मर्दों में से नहीं जो प्यार एक से करें शादी दूसरी से। ये ठीक है कि तुमसे निकाह मैंने हालात के तहत किया था, मगर मैं अपनी बीवी के इश्क में ही गिरफ्तार हुआ तो इसमें मेरी क्या खता है? माज मुस्कुरा कर बोला तो महविश हल्की फुल्की हो गई जैसे उसे दो जहां मिल गए हों। मैं तो पहले ही कह देता, बस अम्मी के आने का इंतज़ार था, माज कह रहा था। अम्मी? माज, अम्मी जान, उनको कैसे बताएंगे? अम्मी की याद ने महविश को बौखला दिया। माज उसके पास आया।
कब तक यूं घबराती रहोगी? उसने महविश को सोफे पर बिठा दिया। तुम मुझे समझ नहीं पाई मिसेस माज खान, ये पाकिस्तान है। यहाँ मैं तन्हा कैसे एक गैर मुल्की लड़की के साथ रह सकता था? मैंने अम्मी को दूसरे दिन ही बता दिया था क्योंकि अम्मी फ़ौरन आ नहीं सकती थी और तुमको मैं छोड़ नहीं सकता था। अपनी मनकूहा बीवी के साथ रहने पर कोई एतराज़ कर सकता था? माज ने प्यार से उसका हाथ थाम लिया। भाभी, भाभी! आशी की आवाज़ पर महविश ने घबरा कर माज के हाथ से अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की। क्या आशी भी जानती है? महविश हैरान थी। हैं हैं ये सब रुखसती के बाद, अभी तो अम्मी आपको बुला रही हैं। अंदर आती आशी ने माज के हाथ में महविश का हाथ देखा तो झट बोली। महविश शर्म से सुर्ख पड़ चुकी थी। अपना हाथ छुड़वा कर भागते ही बनी और दूर तक दोनों बहन भाइयों का कहकहा उसका पीछा करता रहा। ख़त्म शुद। सो मेरे अजीज़ listeners, this was the end of the novel. Hope that you like it. अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़।